घड़ी किस लिए? वो हमने बंद कर दिया, पहले पहनते थे, बाद में बंद कर दिया, जब तक स्टूडेंट थे, फिर इधर भी कुछ पहनते, बाद में छोड़ ही दिया, हटाओ घड़ी फड़ी। ये तो ये टीवी वालों ने, जो चैनल वालों ने कह दिया कि घड़ी लेके बैठेगा महाराज जी, जो मूल बात होगा उसी समय में कह दीजिएगा। और हमको तो सब मूल ही लगता है, कोई मूली बात तो हम करते नहीं कि गाजर मूली कह रहे हैं। हमारी दृष्टि से हम जो भी कह रहे हैं मूल कह रहे हैं, लेकिन अब बहुत सारी बातें होती हैं। भगवान ने अपने ऊपर लगे कलंक को मणि पाकर 28 दिनों तक यामुन से युद्ध करने के बाद, लेकिन उसके साथ भगवान को एक और मणि मिल गई। जामुन जी ने कहा एक इच्छा तो पूरी कर दी है ठाकुर जी, क्या आपसे लड़ना था तो रामावतार में तो हिम्मत नहीं हुई, बाकी है आप में दम। ठाकुर जी ने रामावतार में लड़ता तो दो ही दिन में। अब क्या करूं? बोला जामवंती की बहुत इच्छा है आपसे विवाह करने की। लोग कहते इतना विवाह किया क्यों? मैं पूछ रहा हूं एक भी विवाह करने गए हैं क्या? वो आराम से बैठे थे सुधर्मा सभा में, रुक्मिणी का पत्र आ गया कि अगर नहीं आए तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, शिशुपाल हमको उठा ले जाएगा, हम बर्बाद हो जाएंगे, हम मर जाएंगे, हम चलो भाई ले आते हैं। यहाँ आए हैं क्या करने? अपने ऊपर कलंक मिटाने। जामवंत कह रहे हैं एक इच्छा तो पूरी करिए प्रभु, ठाकुर जी अब आप अपनाइए। बोला आओ, देखते चलना, मैं फिर और वर्णन कर दूंगा अच्छे से, तो आपका जो ये थोथा दिमाग है ना वो क्लियर हो जाएगा। ओ हो हो, ये लीला चल रही, what is behind this, इसके पीछे ये है, ये बात है। जब वापस आए, ला करके दे दिया मणि, तो अब सत्राजीत का मुंह चुनौती की तरह बन गया। चुनौती वो पूर्वांचल बिहार इत्यादि में बहुत वो चूना और खैनी रखते हैं, उसमें सुरती, वो हर के पास रहेगा, एकदम ऐसे करके निकाल के कहीं भी कोई वार्ता होता रहे आप उनका ये चलता रहेगा। और एक बार अगर डाल दिए ऐसे करके तो उसको बीबीसी बोलते थे, बुद्धिवर्धक चूर्ण। बोला वो जाती है उनकी बुद्धि खुल जाती है, कुछ भी बात करने लगते हैं महाराज, जोरदार बीबीसी बुद्धिवर्धक चूर्ण। छोटा मुंह हो गया। अब सत्राजीत ने सोचा कि अब इसी द्वारिका में रहना है, अब इतना भारी कलंक हमारे ऊपर लग गया कि हम झूठ बोले थे, सीधा ही चरण में गिर गए, प्रभु हमारी एक पुत्री है सत्यभामा, ग्रहण करिए, हम आपसे विवाह करना चाहते। ले भगवान खोजने जा रहे हैं सत्य को तो एक मिल जा रही है, और यहां चुनौती जैसा मुंह बना कह रहे हैं कि अगर मुझे लोग द्वारिका में रहने नहीं देंगे प्रभु, सत्यभामा को ग्रहण कर लीजिए, सत्यभामा को अपनी अर्धांगिनी बना लीजिए। प्रभु ने कहा ले आओ, कोई बात नहीं। ये सब अगर तात्विक दृष्टि से सोचोगे तो अष्टांग योग है, जो अष्टपट्ट महिषियां हैं, अष्टांग योग के जो आठों अंग हैं ये वही हैं, या अष्टधा प्रकृति जिसको कहते हैं, परमात्मा और अष्टधा प्रकृति, ये आठ वो हैं। और ऐसे सोचोगे सोलह हजार एक सौ कौन है, तो सोलह हजार, सोलह हजार एक सौ यह भी योग के अंग ही हैं, इसके ऊपर भी पूरी कथा करूंगा। और हमारे यहां पर एक लाख ऋचाएं हैं वेद की, वेद की एक लाख ऋचाएं हैं, उनमें चार हजार ज्ञान कांड है, अस्सी हजार कर्म कांड है, और कितने बचे? सोलह। सोलह हजार कौन है? उपासना कांड है। तो ये सोलह हजार वेद की उपासना की ऋचाएं हैं, जिन ऋचाओं को श्री कृष्ण की पत्नी के रूप में आप जानते हो। सोलह हजार एक सौ आठ। अब इस पे स्वतंत्र सात दिन की कथा होनी चाहिए कभी भी, कि भगवान के विवाह के ऊपर भगवान की सोलह हजार एक सौ आठ पट्ट महिषियों के ऊपर आठ पट्ट महिषियां, बाकी जो रानियां हैं। और ये कौन है सोलह हजार एक सौ? जिनको नरकासुर भौमासुर ने राजाओं को परास्त करके उनकी बेटियों का अपहरण करके अपने कारागार में रख करके जिनका शोषण किया है, ये वो सोलह हजार एक सौ रानियां हैं, वो राजकुमारियां हैं। जब भगवान पारिजात लाने के लिए जा रहे थे, भौमासुर के साथ भिड़ंत हुआ, भौमासुर मारा गया। उस कारागार से जब इनको निकाला गया, एक महीने के बाद आकर के इन्होंने कहा इससे अच्छा तो जेल ही था, आज सारी दुनिया हमारी तरफ बुरी नजर उठा करके खड़ी है कि ये तो जेल से निकली हैं, इनकी क्या इज्जत है, तो इससे बढ़िया तो जेल में ही छोड़ दिए होते ठाकुर जी। बाहर ये जो हजारों भूखे भेड़िए जिन निगाहों से मुझे देख रहे हैं, कोई भी बच्ची क्या इस चीज को पसंद कर सकती है। उसी समय सत्यभामा वहां पर थी, कहा तुम क्या चाहती हो? बोला किसी पुरुष से तो विवाह करा दो। सत्यभामा ने कहा अब तुमको पुरुष नहीं साक्षात पुरुषोत्तम श्री कृष्ण मिलेंगे, तुम्हारी रक्षा करेंगे। इसलिए पुरुषोत्तम श्री कृष्ण से उनका विवाह हुआ। तुम अब रानियां बन करके रहो। अरे दुनिया तो छोड़ो, अब कोई माई का लाल तुम्हारी तरफ आंख दिखाने के योग्य भी नहीं रह जाएगा। तुम कृष्ण की द्वारिकाधीश की रानी हो।
द्वारिकाधीश के इतने विवाह हुए, नारद जी को एक दिन शंका हो गया, महाराज एक नहीं संभलती लोगों से, इसी कारण से हम नहीं कर पाए, ये सोलह हजार एक सौ आठ कैसे संभाल रहे हैं। चेक करने आ गए। भगवान ने कहा जाओ चेक कर लो, हम तब तक कीर्तन करते हैं, तुम घूम घाम के आ जाओ। वो घूम घाम के आ गए, देखे तो बड़ा बढ़िया यहाँ पर सब कुछ, कुछ मामला बिगड़ ही नहीं रहा, न कोई किसी को भड़का रहा है, न कोई किसी को अड़का रहा है, सारे लोग प्रसन्न हैं। अब जरा सोचो परिवार की संरचना कैसी होनी चाहिए। ठाकुर जी इस बात का भी प्रतिपादन कर रहे हैं। द्वारिका भगवान का योग पीठ है, वृंदावन भगवान का रस पीठ है। भगवान के भी चार पीठ हैं। हमारे ठाकुर जी कृष्णम वंदे जगत गुरुम हैं। द्वारिका, मथुरा और हस्तिनापुर भी है ठाकुर जी का, वो कर्मपीठ है। सारे कर्म वहीं किए हैं ठाकुर जी, ये बन के दिखते तो नहीं है कर्म करते हुए, सारथी बने हुए हैं, पर पूरा कर्म कांड करवा दिया उन्होंने वहां पर। महाभारत और मथुरा को तत्वपीठ कहते हैं, योगपीठ, कर्मपीठ, द्वारिका योगपीठ, रसपीठ, मथुरा तत्वपीठ, और जहां सारथी बने वो कौन सा है? हैं? कर्मपीठ। ये चार पीठ होते हैं। भगवान शंकराचार्य ने भी चार पीठ स्थापित किए थे। हमारे ठाकुर जी भी तो कृष्णम मंदिर जगत गुरु में उन्होंने भी चार पीठ स्थापना कर दिया है। महाराज सब पीठ का आनंद लो। हम लोग अभी बैठे हैं रस पीठ में, और रस पीठ में इतनी गंभीर बात हो ठीक नहीं लगता है। ये सब बात होनी चाहिए महाराज। कभी जब चलें द्वारिका तब हो तो अच्छा लगे द्वारिका पीठ में। लेकिन आज हम जैसे, हमारे जैसे कम वक्त को, कम वक्त गाली है, लेकिन बाद में मैंने इसको डिजाइन किया कि जिसके पास वक्त कम हो उसको कम वक्त कहते हैं। और वक्त ही नहीं हम लोगों के पास, जिससे पूछो वक्त ही नहीं, समय ही नहीं है। तो हम जैसे कम वक्तों के लिए कब कहाँ जाए, तो बड़ी मुश्किल से मर मरा के यहाँ तक आए। हाय हाय कर रहे होंगे कि दुकान बंद है, मकान बंद है, पता नहीं क्या होवेगा। और हमें भी ये नहीं लगता कि यार बैल भी जब बूढ़े हो जाते हैं तो चुपचाप उनका मालिक उनको बिठा देता और कहता आप खा। प्राचीन जो कृषक होते थे, बैल जहाँ थोड़ा बूढ़ा हुआ बड़ी सम्मान होता था, कसाईयों को नहीं बेचा जाता था। मैंने देखा है अपने दादाजी के घर में, हाँ साहब, उनकी बड़ी सेवा है, ये सबसे पुराना है, इसका नाम ये था, उतने ही प्यार से खिलाया जाता। हम आज तक ये नहीं समझ पाए तुम क्या बैल से भी गए गुजरे हो कि इतनी उम्र हो गई उसके बाद भी तुम्हारी व्यवस्था अभी तक नहीं हुई दो रोटी खाने की, मरे ही जा रहे हो। कर्मठ रहो, पर कर्म का मतलब लोगों ने क्या समझ लिया? सिर्फ अर्थ उपार्जन को ही कर्म से जोड़ लिया, अर्थ और काम को ही समझ लिया कर्म। ये धर्म और मोक्ष कहां गया? अगर चतुर्विध पुरुषार्थ बताता है हमारा संस्कृति, हमारा धर्म, तो ये दो के लिए समय कब आएगा तुम्हारे पास? आज कर्मठता का एक ही अर्थ, सक्सेस का एक ही अर्थ, प्रतिष्ठा का एक ही अर्थ, कौन से पद पे कितना रुपया है। सत्य तो ऐसा हो गया है कि अगर कोई साधारण व्यक्ति सत्य को बोले तो लोग स्वीकार करने को तैयार। हस्ती क्या, उसकी हैसियत क्या है? ये भारत की और दुनिया की, भारत के लिए तो इतना लज्जाजनक बात है, जिस भारत में आठ जगह से टेढ़े मेढ़े घर में खाने को भी कुछ ठीक से नहीं है, उन अष्टावक्र को राजा जनक का गुरु माना गया है। आज उस भारत की पूरी की पूरी व्यवस्था अर्थ के ऊपर आकर टिक गई। जो व्यक्ति पैसे से जितना समृद्ध है वही सत्यवादी है, वही धार्मिक है, वही संस्कृतज्ञ है। तो सुदामा कहां जाएगा? तो अष्टावक्र कहां जाएंगे? तो ये सावता माली, ये गोरा कुम्हार, ये कबीर जो कपड़े बना बना के बेच रहे हैं, ये कहाँ जाएंगे? ये रैदास जो अपने जूते बना रहे हैं, वो कहाँ जाएंगे? भारत की गरिमा तो कभी इस चीज़ से नहीं रही। भारत की गरिमा सदा ज्ञान से रही। पाँच वर्ष का बालक ध्रुव ज्ञानी है तो पिता उत्तानपाद प्रणाम करने चले आते हैं। पाँच वर्ष के कपिल अगर ज्ञानी है तो माँ देवहूति उनको प्रणाम करने चली आती हैं। पाँच वर्ष के प्रहलाद, सारा दुनिया उनको प्रणाम करने चला आ रहा है। नरसिंह भगवान उनको गोद में बिठा रहे हैं। भारत तो ज्ञान प्रौढ़ता की सीढ़ी पर बैठा हुआ था, ये पैसे की प्रौढ़ता पर कब से बैठ गया? तो ये जो नया सिद्धांत निकला बीस पच्चीस पचास साल पहले, बाप बड़ा न भैया है रे सबसे बड़ा रुपया, सबसे बड़ा रुपया, बाप बड़ा न भैया।